तो दोस्तों, अब तक तो आपको पता चल गया होगा कि जो जेठालाल दुकान बेच रहा था, उसकी दुकान ऑलमोस्ट बिक गई थी, वो सब जेठालाल का सपना था। लेकिन दोस्तों स्टोरी घूम फिर के वहीं पर वापस आ चुकी है जब जेठालाल गोकुल धाम में आता है और फिर सभी गोकुल धाम वालों को जेठालाल की स्टोरी के बारे में पता चलता है। अब यहाँ पर दोस्तों चंपक चाचा और टप्पू है, जेठालाल उनको सारी स्टोरी बताता है। अब इसके बाद दोस्तों ये क्वेश्चन खड़ा होता है, जेठालाल कहता है कि मैं दुकान बेचनी पड़ेगी। तो चंपक चाचा और टप्पू कहते हैं कि इसके अलावा और कोई सोल्यूशन नहीं है क्या? तो ऐसे में दोस्तों कोई और सोल्यूशन नहीं निकलेगा डेफिनेटली क्योंकि वो तो सपना ही था। अब सपने में वो स्टोरी दिखा दी, अब ऐसा थोड़ा ना है कि असलियत में भी वही स्टोरी रिपीट करेंगे। तो गाइस यहाँ पर होगा क्या कि जो जेठालाल चंपक चाचा की जो गाँव की ज़मीन है ना, जो उनकी पुश्तैनी ज़मीन है, उसको बेचने का प्लान बनाएँगे। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपने कई लोगों ने आप में से अपकमिंग प्रोमो देख लिया होगा, जिसमें जेठालाल के जो दादाजी हैं, वो भड़क जाते हैं, क्योंकि जेठालाल शायद पुश्तैनी ज़मीन बेचने का प्लान बना रहे हैं, ताकि वो रामसंग कंपनी को उनके चालीस लाख रुपए लौटा सके। तो जी हाँ दोस्तों, कुछ ये चालीस लाख रुपए लौटाने का जुगाड़ बनाने वाले हैं जेठालाल चंपक चाचा और टप्पू। Let's see दोस्तों कि ये सपना आने के बाद क्या होता है।